अस्सलाम वालेकुम and welcome to cooking secrets online. Ji viewers, आज हम मज़ेदार ओरियो चॉक बार्स बनाएंगे। चलें अब हम इसकी रेसिपी की तरफ चलते हैं। इसके लिए आपको चाहिए चार अदद ओरियो बिस्किट के पैकेट्स, या आप हाफ़ रोल्स ले लें। चार पैकेट्स मैंने इसलिए लिए हैं क्योंकि मैं चार बार्स बनाऊंगी, हर पैकेट से एक बार बनती है, ठीक है। और ये आपने वो वाला पैकेट लेना है जिसके अंदर छः बिस्किट्स हों, यानी एक पैक में छः बिस्किट्स हों। इसके साथ साथ आपको चाहिए कुकिंग चॉकलेट। मैंने इस कंपनी के लिए, आप इसकी जगह डेयरी मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ़ कप आपको चाहिए दूध। अब आप एक पैकेट ओरियो बिस्किट्स का ले लें और इसको ऊपर से अच्छी तरह से कट कर लें और बहुत आराम से इसके बिस्किट्स एक पॉट में निकाल लें। अब आप इनको क्रश कर लें। क्रश करने के बाद आप इनको एक बोल में निकाल लें और चम्मच की मदद से उसी पैकेट में इनको दोबारा से डाल दें। ये क्रश्ड ओरियो बिस्किट्स आप पैकेट में दोबारा डाल दें इस तरह से। ये देखें, अब आप एक पैकेट के अंदर छः टेबलस्पून दूध के डाल दें। ये देखें, आपने इतना दूध दूध डालना है कि अच्छी तरह से इसमें सोक हो जाए, सारा सारे बिस्किट्स का जो क्रश हुए हुए बिस्किट्स हैं वो सारे इसके अंदर सोक हो जाएं। ये देखें इस तरह। इनको आप अच्छी तरह से प्रेस करें आराम आराम से, ताकि ये जो बिस्किट और दूध का जो मिक्सचर है ये एक तरफ सारा इकट्ठा हो जाए। अब आप चॉपस्टिक ले लें और इस मिक्सचर के बिल्कुल दरमियान में इसको फिट कर दें इस तरह से, और ग्लास में आप इसको वर्टिकल पोजीशन में रख दें। इस तरह मैंने तमाम रेडी कर दिए हैं और इनको आप चार से पाँच घंटे के लिए फ्रीज़र में रखकर फ्रीज़ कर लें। अब ये अच्छी तरह से फ्रीज़ हो चुकी हैं। अब आप इसके ऊपर से इनका रैपर आराम से उतार दें। इसके लिए आप इसको कैंची से रैपर को कट करें और आराम से रैपर को उतार लें इस तरह से। ये देखें, अब ये रैपर ऊपर से उतर गया है और नीचे से ये बाहर निकल आई है। जी व्यूअर्स, अब आपने ये जो कुकिंग चॉकलेट है इसको एक बोल में क्रश करके रख दें। एक सॉस पैन में आप तकरीबन एक इंच पानी लें। ये जब हल्की आंच पे उबलने लग जाए तो आप इसके ऊपर कुकिंग चॉकलेट जो क्रश हुई हुई है उसका बोल रख दें। इस डबल बॉयलर मेथड से ये चॉकलेट आपने मेल्ट करनी है। ये देखें, अब आहिस्ता आहिस्ता ये चॉकलेट मेल्ट होना शुरू हो गई है।
जी व्यूअर्स, अब ये हमारी तमाम की तमाम चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है। ये देखें इस तरह अब ये बिल्कुल रेडी है। इस चॉकलेट को अब आप एक मग में निकाल लें। ये देखें इस तरह से आप इसको एक मग में निकाल लें। अब जो हमारी वो बार रेडी हो चुकी थी उसको आप अच्छी तरह इस चॉकलेट में डिप कर लें और फुली चॉकलेट को इस बार पर कोट कर दें। ये देखें, ये बहुत अच्छा सा चॉकलेट की कोटिंग हो गई है इस तरह। अब आप इसको दोबारा से फ्रीज़र में तकरीबन 20 मिनट के लिए रख दें। जी व्यूअर्स, ये मज़ेदार Oreo Choc bar रेडी हो चुकी है। आई होप आपको ये पसंद आएगी। Thank you for watching this video. अल्लाह हाफिज़।